आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हैं, चाहे क्रोम या अदर कोई भी ब्राउज़र यूज करते हैं, सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और यहाँ पर आपको लिखना है S A T Y A Satya और एक्सीलेंट लिखना है। Satya Excellent लिखने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद थ्योरी पेपर का सबसे ऊपर वाला आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें जो आपको टेस्ट तैयार किए गए जो कि आईटीआई के छात्रों के लिए इलेक्ट्रीशियन का, जो कि मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी भी देने वाला हूं। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और इस तरह आप इसकी वेबसाइट पे आ सकते हैं और आईटीआई की तैयारी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, या आप डायरेक्ट जाना चाहते हैं उस लिंक पर तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन से पहला क्वेश्चन है इसमें कि टेस्ला किसके समान है। जो टेस्ला होता है वो किसके समान होता है? तो देखिए दोस्तों, जो टेस्ला होता है वो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के समान होता है और जो टेस्ला होता है एक चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक होता है। तो ध्यान रखिएगा इसको। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है बी ऑप्शन। अब आपको सिंपली क्या करना है, बी पे टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे। क्वेश्चन नंबर दो में यहाँ पर पूछा गया है कि मृदु चुंबकीय पदार्थ रखता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, मृदु चुंबकीय पदार्थ उच्च पारगम्यता और निम्न ग्रह अर्थात कोरेसिव बल रखते हैं। अब इसमें जो हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर ए दिया गया, तो हम क्वेश्चन के अनुसार ए ऑप्शन मारेंगे और एक पे यहाँ पर हम टिक कर देंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे, जिसमें क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के अनुसार आ, एक चालक में ईएमएफ। अब यहाँ पर देखिए, जो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स इसका पूरा नाम होता है ईएमएफ का। इसको ध्यान रखिएगा, बहुत सारे छात्रों का कंफ्यूजन होगा। अब इसमें जो पूछा जा रहा है कि जो ईएमएफ होता है वो प्रेरित होता है, मतलब कि कब प्रेरित होता है। तो देखिए दोस्तों, फैराडे के जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम है उसके अनुसार हम चले तो एक चालक में प्रेरित विद्युत वाहक बल तब प्रेरित होता है जब यह चुंबकीय क्षेत्र को काटता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि चालक से संबंध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होना चाहिए, तभी जो आपका चुंबकीय बल है अर्थात वाहक बल है वो प्रेरित होगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है option number C correct answer हो जाता है। सी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आगे बढ़ते हैं। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का डाउट होता हो या आपको लगता है कि ये क्वेश्चन गलत है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार में, जिसमें पूछा गया कि यदि दो चालकों में परस्पर विपरीत दिशा में धारा बह रही हो तो वहाँ क्या होगा। देखिए दोस्तों, यदि दो चालक है, ठीक है, दो कंडक्टर है, यदि उनके परस्पर मतलब आपस में विपरीत दिशा में धारा बह रही है तो उन चालकों के मध्य जो प्रतिकर्षण बल होगा वो कार्य करेगा। क्यों? क्योंकि जब चालकों में धारा विपरीत दिशा में प्रवाहित होती है तो चुंबकीय जो बल होते हैं वो चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा भी समान हो जाती है, जिससे क्या होता है, प्रतिकर्षण बल की उत्पत्ति होती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। बी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे, जिसमें क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया, यहाँ पर क्वेश्चन में जो ऑप्शन था उसको हम टिक कर देंगे, तो बी सही है तो हम बी मारेंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। क्वेश्चन नंबर पाँच में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सामग्री की धारणशीलता किसके निर्माण के लिए उपयोगी होती है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, लेकिन इसमें आपका सी ऑप्शन सही हो जाता है अस्थायी चुंबक के। अब बहुत सारे छात्र बोलेंगे कि अस्थायी चुंबक ही क्यों सही है, तो इसका रीजन है। देखिए दोस्तों, जो पदार्थ होता है उसकी जो धारणशीलता होती है, जो रिसेंटिविटी होती है, उसकी अस्थायी चुंबक के निर्माण में ही उपयोगी होती है, इसलिए यहाँ पर हम सी ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे, जिसमें क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी सामग्री पराचुंबकीय पदार्थ है या पराचुंबकीय है। तो देखिए दोस्तों, चांदी और जो तांबा होता है ये दोनों पराचुंबकीय पदार्थ होते हैं, तो ये आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। बी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सात पे। क्वेश्चन नंबर सात में कहा जा रहा है कि अस्थायी चुंबक का प्रयोग किया जाता है। देखिए दोस्तों, जो अस्थायी चुंबक होता है इसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है, तो जनित्र और मोटर का नाम आपने सुना होगा, जनित्र और मोटर में अस्थायी चुंबक का प्रयोग किया जाता है। लेकिन लाउडस्पीकर की बात करें तो उसमें आपका अस्थायी चुंबक का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर आपका जो सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ए व सी ऑप्शन सही हो जाता है, इसलिए यहाँ पर हम डी मारेंगे, ए व सी हमारा ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर आठ पे। क्वेश्चन नंबर आठ में कहा जा रहा है कि चुंबकीय फ्लक्स की इकाई है, जो चुंबकीय फ्लक्स है उसकी इकाई क्या होती है। तो देखिए दोस्तों, चुंबकीय फ्लक्स की इकाई जो होती है वेबर होती है, और किसी भी चुंबकीय क्षेत्र में कुल बल रेखाओं का योग ही आपका चुंबकीय फ्लक्स कहलाता है। इसको भी आप ध्यान रखिएगा, एक इसका डेफिनेशन है। और यदि आपसे पूछ दिया जाए कि इसका मात्रक क्या होता है, तो इसका जो मात्रक होता है उसको हम वेबर बोलते हैं। तो ये आपका सी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है। और यदि आपको क्वेश्चन पसंद आ रहे होंगे तो क्वेश्चन पे आप इस वीडियो के अनुसार आप वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा, ताकि उनको भी जानकारी मिले कि आईटीआई की जो क्लास है इस चैनल के माध्यम से आपको सही तरीके से दी जा रही है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर नौ पे। क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा गया है कि अच्छी चुंबकीय मेमोरी हेतु प्रयुक्त पदार्थ में होना चाहिए कम हिस्टेरिसिस या उच्च पारगम्यता या उच्च धारणशीलता या निम्न धारणशीलता। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, जो आ, आपका अच्छी चुंबकीय मेमोरी होती है वो उसमें जो कौन सी यहाँ पर होती है धारणशीलता, उसमें यहाँ पर पूछा गया है, तो इसमें उच्च धारणशीलता होती है। अब इसमें जो उच्च धारणशीलता दिया गया है ये आपका सी ऑप्शन दिया गया है, देख सकते हैं आप, ये आपका सी ऑप्शन दिया गया, तो हम सी पे यहाँ पर टिक कर देंगे। अब यहाँ पर आप लोग इसका आंसर देखना चाहते हैं तो कैसे देखेंगे इसके भी आपको बताने वाला हूँ लास्ट में।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे। क्वेश्चन नंबर दस में यहाँ पर पूछा गया है कि प्रतिष्ठम की इकाई क्या है। जो प्रतिष्ठम होता है उसकी इकाई क्या है, इस क्वेश्चन में पूछा गया। अब सारे लोग पूछेंगे कि जो प्रतिष्ठम है इसको हम क्या बोलते हैं, मैंने पहले बार सुना है। तो रिलक्टेंस जो होता है उसी को हम हिंदी में प्रतिष्ठम बोलते हैं। ये आपका यूपीपीसीएल में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हिंदी में दे दिया जाता है, लेकिन बहुत सारे छात्र इसको पकड़ नहीं पाते हैं। तो इस तरह भी आप इसको पकड़ सकते हैं। रिलक्टेंस को ही क्या बोलते हैं, प्रतिष्ठम बोलते हैं। और जो प्रतिष्ठम होता है अर्थात जो रिलक्टेंस होता है उसका जो मात्रक होता है एम्पियर टर्न प्रति वेबर होता है, इसको भी आप रट कर लीजिएगा। तो ये आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा जा रहा है कि एक कुंडली का स्वप्रेरणा अधिक है तो उसका वेबर टर्न कम होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जो प्रेरकत्व होता है एक उसका गुण होता है जो कि धारा के मान को परिवर्तन का विरोध करता है। जो भी धारा का मान होता है उसके जो परिवर्तन होता है उसको विरोध करता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि प्रेरकत्व का जो मान होता है वो अधिक होने से वह धारा का अधिक विरोध करेगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। डी पे हम टिक मार देंगे। यदि आपको कंफ्यूजन होगा तो आप पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में ऐसा लगता है कि नहीं ये इसका आंसर ये होना चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर आते हैं हम बारह पे। क्वेश्चन नंबर बारह में यहाँ पर पूछा गया है कि चुंबकीय तीव्रता एवं चुंबकीय बल के अनुपात को निम्न रूप में जाना जाता है, मतलब किस रूप में इसको जाना जाता है, ये आपका क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों, इसको हम बोलते हैं यहाँ पर सस्पेबिलिटी, मतलब कि जो चुंबकीय तीव्रता है उसको हम आई से इंडिकेट करते हैं और जो चुंबकीय बल है उसको हम एच से इंडिकेट करते हैं। लेकिन आई और एच के अनुपात को ही हम ससेप्टिबिलिटी बोलते हैं या कहा भी जाता है। तो यहाँ पर यदि इसके सूत्र की बात किया जाए तो x बराबर आपका हो जाता है वन अपान एच हो जाता है। इसी का यहाँ पर सूत्र के अनुसार ये आपका कार्य करता है। तो यहाँ पर जो आपका सही हो जाएगा क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी, तो हम बी पे यहाँ पर टिक कर देंगे। इसी तरह आपको सीबीटी एग्जाम भी देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि अपेक्षिक पारगम्यता की इकाई क्या है। जो अपेक्षिक पारगम्यता इसकी इकाई क्या होती है इसमें पूछा गया है। तो देखिए किसी भी पदार्थ की अपेक्षिक जो पारगम्यता होती है किसी एक ही चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्पन्न का फ्लक्स जो होता है उसके भी नियत रहती है या निर्वात में उत्पन्न फ्लक्स के घनत्व का जो होता है उसके अनुपात के अनुसार होता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो आपका डी दिया गया है बीमा रहित, ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर चौदह पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अनुचुंबकीय पदार्थ की अपेक्षिक पारगम्यता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है। देखिए दोस्तों, जो अनुचुंबकीय है, ठीक है, जिसको हम पैरामैग्नेटिक बोलते हैं, इस पदार्थ की जो अपेक्षिक पारगम्यता है उससे एक थोड़ा सा अधिक होता है। तो ये आपका जो सही हो जाता है थोड़ा से अधिक, ऑप्शन नंबर बी मैच कर रहा है, तो हम बी ऑप्शन क्वेश्चन पे यहाँ पर बी पे हम टिक करेंगे क्योंकि यहाँ पर बी हमारा बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे।
जिसमें क्वेश्चन नंबर पंद्रह में पूछा जा रहा है कि बाएं हाथ के नियम में तर्जनी हमेशा इंगित करती है। अब ये जो रूल है ये सभी को मालूम होगा, जो फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम है उसी के अनुसार यदि हम बात करें तो यदि बाएं हाथ के अंगूठे की जो तर्जनी है वो मध्यमा अंगुलियों को इस प्रकार यदि हम व्यवस्थित करें कि जो आपका एक समकोण तैयार किया जाए, मतलब कि आपस में एक समकोण बनाए, तो तर्जनी जो उंगली होगी वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को इंगित करती है और जो अंगूठा होता है वो गति की दिशा को इंगित करता है और जो मध्यमा अंगुली होती है वो धारा की दिशा को प्रदर्शित करती है। तो इस तरह यहाँ पर हमारा जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अब इसका यदि आप आंसर देखना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो आपको देखने को मिल जाता है सबमिट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करते थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। यहाँ पर जितने भी आपने क्वेश्चन का आंसर दिया है सभी यहाँ पर ये कन्वर्ट कर रहा है कि आपने कितने क्वेश्चन आपने सही किए और कितने क्वेश्चन आपने गलत किया है। थोड़ी सी यहाँ पर नेटवर्क यहाँ पर कमी है, जिसके अनुसार मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा जल्दी यहाँ पर जानकारी नहीं दे पा रहा हूँ। थोड़ा सा वेट करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट के बाद यहाँ पर आंसर की देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ से पीडीएफ के माध्यम से आप आंसर की भी देख सकते हैं और अच्छी तरह आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि कौन या मैंने क्वेश्चन में आंसर मैंने सही दिया और किस क्वेश्चन में हमने आंसर जो है गलत दिया। तो इस तरह आप आसानी से इसको देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए ये आपका ओपन अभी नहीं हुआ है, ओपन हो जाएगा थोड़ी देर में और ये थोड़ा सा नेट स्लो चल रहा है। ये देखिए अब ये आपका हो गया। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, व्यू स्कोर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप व्यू स्कोर पे क्लिक करते हैं तो आपको देखने को मिल जाएगा कि कितने हमने आंसर सही किए। जैसे कि टेस्ला किसके समान है, तो वेबर प्रति मीटर के। तो यहाँ पर जितने भी मैंने यहाँ पर आंसर दिया लगभग यहाँ पर सभी यहाँ पर क्वेश्चन का सही आंसर दिया था। यदि आप इस तरह का देखना चाहते हैं तो चैनल पे जाइएगा और इसके बाद डी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पे लिंक मिलेगा, आसानी से आप भी टेस्ट दे सकते हैं।